नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर एन सिंह आप सभी का अपने YouTube channel Gyan Sagar and Vastu tips में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपका दुकान या व्यापार ठीक तरह से नहीं चल पा रहा है तो इसका एक कारण वास्तु दोष भी हो सकता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको दुकान से संबंधित कुछ वास्तु टिप्स बताऊंगा, जिसे अपनाकर आप अपनी दुकान में तरक्की पा सकते हैं, व्यापार में तरक्की पा सकते हैं। इन वास्तु टिप्स को जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही वीडियो की जानकारी यदि आपको अच्छी लगे तो वीडियो को कम से कम एक लाइक जरूर करें। साथ ही साथ यदि कोई समस्या हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार कुछ बातों का ध्यान रखकर आप अपने व्यापार को काफी अच्छे से चला सकते हैं, व्यापार में तरक्की पा सकते हैं। यदि आप अपने व्यापार में पूर्ण लाभ पाना चाहते हैं तो वास्तु से संबंधित आगे बताई गई गलतियां न करें या फिर इन गलतियों को सुधार लें। इस दिशा में रखें केबिन और दुकान का द्वार। दोस्तों, इस बात का विशेष ध्यान रखें कि दुकानों में उत्तर एवं पश्चिम दिशा की ओर शोकेस का निर्माण करवाना चाहिए। इससे ग्राहकों की संख्या बढ़ती है। साथ ही कार्यालय का प्रवेश द्वार उत्तर या पूर्व की ओर हो, जो कि अंदर की ओर खुलता हो, यानी कि कार्यालय का दरवाजा अंदर की ओर खुले। इस दिशा में होनी चाहिए दुकानदार या व्यापारी का मुंह। दुकान या ऑफिस में आपका मुंह पूर्व या उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए, नहीं तो पश्चिम की तरफ भी मुंह किया जा सकता है। लेकिन याद रहे कि दक्षिण की तरफ भूल कर भी अपनी कुर्सी का मुख न रखें, इससे आपको व्यापार में नुकसान उठाना पड़ सकता है। इस दिशा में रखें दुकान का गल्ला। वास्तु के अनुसार बताया गया है कि दुकान में पैसे रखने की जगह इस तरह निर्धारित की जाए कि जब अलमीरा या रैक खुले तो उत्तर की तरफ उसका मुख हो। साथ ही बिक्री काउंटर पर सेल्समैन का मुंह पूर्व या उत्तर की ओर ही होना चाहिए। अगला टिप्स, यहां से निकले ग्राहक। वास्तु के अनुसार दुकान का बीच का भाग खुला होना चाहिए। बाकी जगहों की तुलना में इस दिशा में कम से कम सामान रखने चाहिए। यदि आपकी दुकान है तो कोशिश करें कि ग्राहक के निकलने का रास्ता साइड से न होकर दुकान के बीच से ही हो। सीढ़ियों का रखें विशेष ध्यान। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि आपकी दुकान में सीढ़ियां बनी हुई हैं तो इस बात का अवश्य ही ध्यान रखें कि सीढ़ियों की संख्या विषम संख्या में हो, यानी कि एक, तीन, पाँच, सात, नौ, या ग्यारह, इसी तरह कोई भी विषम संख्या हो। दुकान के रंग से संबंधित विशेष बातें। यदि आप अपनी दुकान की दीवारों पर गहरे रंगों का चुनाव करते हैं तो यह आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है, क्योंकि वास्तु के अनुसार रंगों का भी व्यापार पर प्रभाव पड़ता है। व्यापार में बेहतर लाभ पाने के लिए हल्के रंगों का इस्तेमाल करें, जैसे कि सफेद, क्रीम या फिर दूसरे हल्के रंग। इससे सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है जो आपके लाभ वृद्धि में सहायक होती है। दोस्तों, इस प्रकार व्यापार या दुकान से संबंधित वास्तु टिप्स को अपनाकर आप अपनी दुकान या व्यापार की तरक्की पा सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों।